सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को विदित है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं आपकी हिंदी और योगा टीचर और आपकी करियर सलाहकार। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं अपने इस चैनल के माध्यम से, जिसका कि नाम है टीचिंग और लर्निंग हब, इसमें टीचिंग और लर्निंग से संबंधित काफ़ी अच्छे, इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो बनाती रहती हूँ। आज का वीडियो मेरा स्पेसिफिक होने वाला है कि जो भी बच्चे उत्तराखंड में रहते हैं और उत्तराखंड में रहते हुए सरकारी टीचर बनने का सपना देख रहे हैं, बीएड करना चाहते हैं, जिसे कि हम जानते हैं बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन के नाम से, तो वो उनको समझाऊंगी कि आप कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी है कि आप यहाँ से बीएड किस तरीके से कर सकते हैं। क्योंकि पिछले साल तक होता क्या था कि उत्तराखंड की जो हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी है, उन्होंने करवाया CUET। तो उस दौरान बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूजन हो गया कि मैम क्या हमको भी यहाँ पे CUET मतलब बीएड करने के लिए CUET देना पड़ेगा, या बच्चों को ये भी कन्फ्यूजन था कि मैम क्या अलग से अब स्टेट के बीएड के फॉर्म आएंगे। तो ये सारा कन्फ्यूजन बच्चों मैं आज क्लियर करने वाली हूँ उन सभी बच्चों का जो साल 2023 में बीएड करने का सोच रहे हैं उत्तराखंड से, और जो बच्चे उत्तराखंड की हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी के लिए बीएड करना चाहते हैं, उनका भी मैं सारे कन्फ्यूजन और जो डाउट्स है वो क्लियर करूंगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे बेसिकली आज के वीडियो में बात करेंगे कि उत्तराखंड में कौन-कौन सी ऐसी मुख्य यूनिवर्सिटी है जो बीएड कराती है, उनका क्राइटेरिया क्या है, मतलब एलिजिबिलिटी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, इनके फॉर्म कब आते हैं और किस तरीके से आपने जो एग्ज़ाम है उसमें बैठना है, उसका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होता है, और छोटी-मोटी थोड़ी बहुत जानकारी मैं दे दूंगी आपको अपने चैनल के माध्यम से। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। और इस वीडियो को सुनने के बाद, देखने के बाद आपका कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और जिन बच्चों को डायरेक्ट हेल्प चाहिए वो मुझे फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके पेड बेसिस पे कंसल्टेशन ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। तो देखिए बच्चों, उत्तराखंड के बच्चे इसे समझ लीजिए ध्यान से, और बाकी बच्चे भी समझ ले समझ लीजिए कि देखिए उत्तराखंड में जो मुख्य यूनिवर्सिटी जो बीएड कराती है, जिसको मैं फॉलो करती हूँ, मैं उनके बारे में आपको बता देती हूँ। तो तीन मुख्य यूनिवर्सिटी है। एक आता है आपका HNB Garhwal university, जिसे कि हम जानते हैं हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी, ठीक है। दूसरी है आपका कुमाऊं यूनिवर्सिटी, ठीक है, कुमाऊं यूनिवर्सिटी है। और तीसरा आता है आपका Sridevsuman university. तो ये तीन यूनिवर्सिटी है जिनको मैं फॉलो करती हूँ। इससे रिलेटेड अपडेट आपको कोई भी चाहिए तो वो मेरे चैनल से आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये तीन यूनिवर्सिटी है जो कि 2023 में बीएड कराएंगे हर साल की तरह, ठीक है। अब आपका प्रश्न आता है कि अगर आपने यहाँ पे बीएड में एडमिशन लेना है तो किस तरीके से लेना है। देखिए ये जो तीनों यूनिवर्सिटी है ना बच्चों, ये तीनों यूनिवर्सिटी कराती है अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम। उसी तरीके से बीएड करने के लिए भी आपको इन तीनों यूनिवर्सिटी अपने अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम कराती है। मतलब आप ये नहीं समझेंगे कि अगर आप उत्तराखंड में रहने वाले हैं तो आप एक बीएड देंगे और किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि ये जो यूनिवर्सिटी है हैं तो ये उत्तराखंड में, लेकिन इनको जो गवर्न करती है, जो इनको देखती है, उनकी जो गवर्निंग बॉडी है ना, वो अलग अलग है, ठीक है। तो वो मैं आपको इसमें समझाऊंगी। तो सबसे पहली चीज़ हमें समझ में आ गई कि उत्तराखंड में अगर बीएड करना है तो हमको देखना है कि सबसे पहले यूनिवर्सिटी कौन सी है। दूसरी चीज़ देखना है कि हमारी चाहे यूनिवर्सिटी कोई भी है, हमने देना है एंट्रेंस एग्ज़ाम, ठीक है। अब वो एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होगा और कैसे होगा, देखिए जो HNB Garhwal University है, हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी श्रीनगर में है, उत्तराखंड, उसका एंट्रेंस एग्ज़ाम जो होता है उसके जो फॉर्म आएंगे वो आएंगे मई और जून में। जो Kumaon University है इनके फॉर्म आते हैं जून जुलाई में, ठीक है, जून और जुलाई में आते हैं। और जो श्रीदेव सुमन है इसके भी आपके आते हैं जून और जुलाई के आसपास, ठीक है, कभी-कभी मई में भी आ जाते हैं। तो कुल मिला के हमने क्या समझा कि ये तीनों यूनिवर्सिटी के अगर आप बीएड इस साल भरेंगे तो आपको अप्रैल और मई से ही फॉलो करना शुरू कर देना है। तो जिस भी चैनल को आप प्रॉपरली फॉलो करते हो या मेरे चैनल को, वहाँ पे आपको इनकी पूरी अपडेट मिल जाएंगी जब इनके फॉर्म निकलेंगे बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम के। नोटिफिकेशन आता है, पूरी जानकारी आती है कि कैसे बच्चे भर सकते हैं, ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, वो सारी जानकारी भी आपको बताई जाएगी, ठीक है। तो ये सबसे पहली चीज़ हो गई आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम का। अब बताती हूँ बच्चों मैं आपको, देखिए ये जो यूनिवर्सिटी है ना, Kumaon University और Sri Dev Suman University, ये तो है आपके स्टेट यूनिवर्सिटी में आती है, ठीक है। यानी कि इसका जो जो गवर्निंग बॉडी है वो उत्तराखंड की ही गवर्नमेंट देखती है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपने दाखिला लेना है तो ये जो अपने अपने बीएड कराएंगे इसमें आपका जो कंपटीशन होगा ना वो उत्तराखंड के ही बच्चों के साथ होगा। कहने का मतलब ये है कि इसमें पूरे जो ऑल इंडिया के बच्चे हैं वो नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन जो आपकी HNB Garhwal University है, इनका जो बीएड होता है उसके बीएड का नाम भी अलग है। इनका जो बीएड होता है जो पिछले साल 2022 में हुआ है ना बच्चों, वो हुआ है CUET के नाम से, CUET, जिसे कि हम जानते हैं कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, या आप समझ लीजिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। अब इसका जो एग्ज़ाम होगा वो ऑल इंडिया बेसिस पे होगा, यानी कि पूरे भारत के किसी भी कोने के बच्चे, चाहे जम्मू के हो, चाहे कन्याकुमारी के हो, चाहे उत्तराखंड के हो, वो अगर इस यूनिवर्सिटी से बीएड करना चाहते हैं तो उनको उत्तराखंड गवर्नमेंट कोई अलग से बीएड नहीं कराएगी, उनके लिए CUET का एग्ज़ाम होगा, उसमें आपके उत्तराखंड के बच्चे भी बैठेंगे, ठीक है, उसमें आपके जम्मू के और कन्याकुमारी तक भारतवर्ष ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कहीं के बच्चे भी बैठ सकते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहली चीज़ हमने समझनी है कि अगर जो बच्चे हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी से बीएड करना चाहते हैं या उसके एफिलेटेड कॉलेज से बीएड करना चाहते हैं तो उनको देना पड़ेगा CUET entrance exam, common university entrance exam, ठीक है। और जो बच्चे कुमाऊं से करना चाहते हैं उनको CUET देने की ज़रूरत नहीं है, उनको जब भी कुमाऊं बीएड के फॉर्म आएंगे, इसको जो यूनिवर्सिटी देखती है वो कुमाऊं बीएड के नाम से जानते हैं, और जो श्रीदेव सुमन का है वो श्रीदेव सुमन बीएड के नाम से जानते हैं, ठीक है, श्रीदेव सुमन यूनिवर्सिटी। तो इसका एंट्रेंस जो होगा वो ऑल इंडिया बेसिस पे नहीं होगा, इसका जो एंट्रेंस होगा वो भी ऑल इंडिया बेसिस पे नहीं होगा। केवल उत्तराखंड के बच्चे अपनी मर्जी से फॉर्म जब भराएंगे, भरे और उस एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करें, और इसमें जब आप क्लियर कर देंगे तो कुमाऊं बीएड में जाएगा आपका जो एनरोलमेंट नंबर है, और श्रीदेव सुमन का जब आप कर देंगे तो आपका श्रीदेव सुमन में जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो CUET entrance exam है इसको ऑल इंडिया बेसिस पे किया, किया गया है। क्यों किया गया है ये भी आपको समझना जरूरी है। देखिए बच्चों, पिछले साल 2022 से क्या कहा गया कि भारतवर्ष में जितनी भी करीबन 54 या 56, मेरे ख्याल से 54 और 56 जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी यानी कि जैसे केंद्र शासित यूनिवर्सिटी जैसे होते हैं ना केंद्र शासित प्रदेश, जैसे कि आपका चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी हो गया है ना, तो उसी प्रकार से केंद्र शासित यूनिवर्सिटी भी है। दो प्रकार की यूनिवर्सिटी होती है, दो तीन प्रकार की, सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि डायरेक्ट आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है, और दूसरी आती है स्टेट यूनिवर्सिटी। तो जो भी ये कहा गया कि जो भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो अगर कोई भी कोर्स करा रहे, चाहे बीए, एमए, बीएड कुछ भी कोर्स करा रहे, उसमें एडमिशन लेने के लिए आपको CUET entrance exam देना पड़ेगा। तो बच्चों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हमारी जो उत्तराखंड की हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी, केवल हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी जो है वो अपने आप में एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ठीक है, केंद्र शासित यूनिवर्सिटी है, इसीलिए उनको जो सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्डर है उसको मानना पड़ा और इसलिए उनको CUET entrance exam कराना पड़ा। तो CUET entrance exam चाहे आप यूजी कोर्स में लेंगे, पिछले साल यूजी कोर्स के लिए कैंसिल हो गया, केवल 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 जो चौरस कैंपस में जिन्होंने एडमिशन लिया टिहरी में और पौड़ी में उनको देना पड़ा, बाकी जिन जिनका था वो कैंसिल हो गया। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि इस साल 2023 में चाहे आप बीए में एडमिशन लेंगे, बीकॉम में लेंगे या बीएड करेंगे या कोई भी कोर्स में लेंगे, HNB Garhwal यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड होगा तो आपको CUET देना पड़ेगा, ठीक है, ये एक बात है। अब इससे रिलेटेड काफ़ी वीडियो मैं लेके आऊँगी, CUET से रिलेटेड, HNB Garhwal यूनिवर्सिटी का हो गया, कुमाऊं बीएड का एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, कितना सिलेबस है, वो सारी बातें मैं इसमें आपको आगे मतलब जो वीडियो आएंगे उसमें बताऊंगी। और अब बच्चों थोड़ा सा यहाँ पे जैसे कि मैंने आप लोगों को B.Ed की जानकारी तो दे ही दी कि कौन सी यूनिवर्सिटी में कैसे दाखिला लेना है, थोड़ा सा मैं आपको जानकारी ये बता देती हूँ कि इसमें जो बच्चे एडमिशन लेंगे मतलब एंट्रेंस भरेंगे, उनके लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम का कॉम्पिटिशन होगा वो किस लेवल का होगा। तो देखिए बच्चों, जैसा कि ये तो नाम से ही पता चल रहा है CUET होगा, यानी कि पूरे ऑल इंडिया के बच्चे होंगे। तो इसका जो कंपटीशन होगा ना HNB का, वो थोड़ा टफ हो जाएगा, ठीक है। इसका जो एग्ज़ाम जो होता है ना, इसमें 100 क्वेश्चंस के आसपास आते हैं और प्रत्येक प्रश्न जो होता है वो 4 नंबर का होता है और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है। और इसका जो एग्ज़ाम होता है वो ऑनलाइन होता है, ठीक है। तो यानी कि कंप्यूटर में आपको बिठाया जाता है, CBT जिसे कहते हैं, उस तरीके से आपको पेपर कराया जाता है। अब रही बात ये कुमाऊं B.Ed की, तो इसका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है तो इसमें जो एग्ज़ाम पैटर्न है इसमें करीब 200 क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं और 3 घंटे इनको सॉल्व करने के लिए दिए जाते हैं कुछ इस तरीके से। और इसमें जो नेगेटिव मार्किंग होती है वो नहीं होती है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट है, अगर आपने B.Ed में एडमिशन लेना है तो नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होगी। और जो श्रीदेव सुमन का B.Ed है उसमें 400 नंबर का ये पेपर होता है और इसमें भी आपको 3 घंटे आसपास दिए जाते हैं और इसमें भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अब दूसरी बात बच्चों, मैं यहाँ पे आपको ये क्लियर करना चाहती हूँ कि देखिए जो B.Ed का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है ना, एक चीज़ इसमें कॉमन होती है, ठीक है, ये समझ लीजिए। एक चीज़ इसमें कॉमन होती है कि आप चाहे कुमाऊं का B.Ed दें, चाहे सी ये दें, चाहे ये दें, इसमें जो लैंग्वेज होगा वो कॉमन होता है, और ठीक है, और आपका जो रीजनिंग एप्टीट्यूड होता है वो कॉमन होता है, जी के जो होता है वो कॉमन होता है। मतलब कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो कॉमन पूछे जाते हैं इन जो B.Ed का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है। तो कहने का मतलब ये है कि हालांकि मैं सिलेबस आप लोगों को जब आएगा तो शेयर करूंगी, लेकिन फ़िलहाल के लिए अगर आप B.Ed टारगेट कर रहे हैं तो अभी से आप अपनी लैंग्वेज की जो पकड़ है इंग्लिश हिंदी उसको बनाइए अच्छे से। रीजनिंग वाले क्वेश्चंस हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस हैं, उसको थोड़ा करेक्ट करिए, ठीक है। और जीके इत्यादि अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसमें तो थोड़ा हाई लेवल का जीके आता है। इसमें बेसिकली जो पिछले साल के जो बच्चों के जो मैंने पूछे थे वो बता रहे थे कि ma'am art and culture, music और जो जितने भी अवार्ड्स वगैरह होते हैं ना, उनसे ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे। और जो ये वाला जो कुमाऊं यूनिवर्सिटी के जो B.Ed है ये तो नॉर्मल है, इसमें सभी जो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर देख लेंगे ना पिछले 10 सालों के, तो उसी से आपका ये क्रैक हो जाएगा। और सेम आता है आपका ये जो B.Ed है ना श्रीदेव सुमन का, यानी कि प्रीवियस ईयर पिछले 10 सालों के जो क्वेश्चन देख लेंगे ना, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि जो B.Ed है वो कहाँ से पूछा जा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं बात कर, करने वाली हूँ कि चाहे आप HNB Garhwal university से B.Ed करें, चाहे कुमाऊं से, चाहे आप करना चाहें श्रीदेव सुमन से, तो आपके पास एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, यानी कि पात्रता आपके पास क्या होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन। तो देखिए बच्चों, सबसे पहली बात है कि आपके पास होना चाहिए ग्रेजुएशन, यानी कि आपका स्नातक होना चाहिए, चाहे आप अपेयरिंग है, यानी कि मतलब अभी आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं लेकिन फाइनल ईयर के सेमेस्टर में बैठे तो भी आप इसको दे सकते हैं, और अगर आपने कंप्लीट कर दिया है तो भी आप दे सकते हैं। आपका स्ट्रीम कोई भी चलेगा, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स और जो ह्यूमैनिटीज़ के बच्चे हैं, कोई भी स्ट्रीम, बीटेक, ये सब भी। परसेंटेज की अगर मैं बात करूं तो जो बच्चे जो बच्चे जनरल कैटेगरी के लिए, उनके 50% अंक होने चाहिए ग्रेजुएशन में, नहीं है तो लेके आओ आप लोग पीजी में, ठीक है, या पीजी या ग्रेजुएशन में दोनों में से 50 होने चाहिए। बाकी जो general S C S T O B C उसके लिए 45% का छूट है, ठीक है। जो बीटेक वाले बच्चे उनके लिए थोड़ा ज़्यादा होता है, बीटेक वाले बच्चों के लिए 55% जनरल कैटेगरी के लिए होनी चाहिए और आ, जो फिफ्टी परसेंट होना चाहिए एस टी ओ बी सी वालों के लिए, ठीक है। तो एज की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आ, कम से कम आपकी 21 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। और ड्यूरेशन की अगर मैं बात करूँ, मानी कि कितने साल का ये कोर्स होगा, तो ये होगा आपका 2 इयर्स का फुल टाइम कोर्स होगा, ठीक है। ये है बच्चों आपका बीएड का 2023 का टारगेट। जिन भी बच्चों ने उत्तराखंड से करना है, मैंने आपको शॉर्ट में जैसे भी आप लोगों को समझ में आया होगा बता दिया। बाकी डिटेल डिटेल सेपरेट वीडियो मैं लेके आऊँगी कि HNB के लिए आपको क्या पढ़ना है, क्या करना है, श्रीदेव सुमन के लिए कैसे करना है और कुमाऊं यूनिवर्सिटी के लिए कैसे करना है, तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा चैनल को सब्सक्राइब। ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा और इस वीडियो के माध्यम से आपको अच्छी खासी जानकारी हो गई होगी B.Ed 2023 की किस तरीके। तो अगर चैनल से कहीं ना कहीं छोटी सी हेल्प हुई है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए जल्दी जल्दी, ठीक है बच्चों। तो मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए।